Do you use WhatsApp? Yes. Do you use Facebook? Yes. Do you use Twitter? Yes. Do you use Snapchat? Sir, myself coming from Village Area. I feelin' ki... I feelin' ki... Okay, my test. A, B, B, Y. Outrage हो गया हर तरफ. Scene तुम्हें सम्झाऊंगा. Outrage हो गया हर तरफ. Scene तुम्हें सम्झाऊंगा. Snapchat इशू की बारी किया. इस वीडियो में तुम्हें बताऊंगा. Fact No.1. Evan Spiegel ने इंडिया को business expansion के लिए poor country बोला ये नहीं. ये एक राज है. किसी ex-snapchat employee ने ये बात claim किये. Maybe ये सच हो, maybe ये जूट हो. लेकिन इसका reaction हर जगे देखने को मिला. Twitter, Facebook, Play Store, App Store, etc. India is a country of love and emotion. हम लोग बहुत ज़ादा emotional है. अगर कोई देश के बारे में कुछ बोल देना, तो यार दिल पे ले देते है. यहाँ दूद मांगोगे, तो खीर दिया जाएगा. यहाँ पे दूद मांगोगे, तो खीर दिया जाएगा. लेकिन अगर बकवास करोगे, तो चीर दिया जाएगा. अब सवाल ये है, कि बिना ये जाने, कि Snapchat के CEO ने ऐसा कहा या नहीं, हमने जो उसकी लंका लगा दिये न, हट जगे. क्या वो सही है, या गलत? जब भी किसी पर कोई इल्जाम लगता है, तो उसको आके सबसे पहले अपनी बात क्लियर करनी चाहिए. क्योंकि बात करने से ही बात बनती है न यार, लेकिन इन भाई साब का दिमाग तो मुझे लगता है कि ये उल्टा चल रहा है. अपनी बात कॉमुनिकेट करने की जगह है, इन्होंने कुछ ऐसा किया, जिसे मैं अखंड बेवकूफी डिक्लेयर करता हूँ. पहले इन्होंने अपने सारे ट्वीट को प्राइवेट कर दिया, ताकि कोई पुराना काला चिठथा भी खुल के ना आ जाए. उसके 10 मिनट बाद इन्होंने अपने ट्वीट को प्राइवेट से प्रोटेक्टेट कर दिया. मतलब जने लोगों को ये allow करेंगे, सिर्फ वही लोग इनकी tweet को देख सकते हैं, फिर अगले 10 मिनट बाद, इन्होंने अपने सारे tweets ही delete मार दिये, और एक tweet को retweet किया, और मज़े की बात तो ये है, कि उस retweet में इस प्राणी ने फिर से indirectly इंडिया को नीचा दिखाया है, यार म बोलता, कि ये सब कुछ जो भी claim किया गया, ये सब कुछ जूट है, बकवास है, मैंना ऐसा कुछ भी ने किया, ये तो उल्टा अपने ही पुराने सारे tweets को delete कर रहा है, यानि कि चोर की दाड़ी में तिन का, अब आप लोग notice करना, कि मैं कोई इल्जाम नहीं लगा रहा हू मैं बस ये बोल रहा हूँ, कि चीजों से वही इंसान भागता है, जिसको डर होता है, कि उसकी गलती पकड़ी जाएगी, चलो खेर, इस बात में कितनी सच्चाई है, ये अलग मुद्दा है, लेकिन मुझे इस बात का दुख है, कि कुछ लोग इंडिया को हमेशा, शुरू इंडिया का फैसला कर सकते हैं, इनके बजार बंद हो सकते हैं हमारे करण, इनकी दुकाने बंद हो सकते हैं हमारे करण, ये अपने देश की पावर और यूनिटी ही तो है, कि एक दिन में स्नापचैट की रेटिंग कहां से कहां गिरा दियार, कुछ लोग सोचते हैं, कि इं पॉलिटिक्स, स्पोर्ट्स, इन्वार्मेंट और लाइफस्टैल के अलग-अलग पैरमेटर्स होंगे ना, लेकिन जब बात देश की आती है, तो सब एक है, सब की सोच एक है, चलो यार आज देख लेते हैं कि Snapchat की क्या उकात है इंडिया के सामने, Snapchat की नेट वर्थ 4 बिलियन है, मुकेश अम्बानी की अकेले की वर्थ 30 बिलियन है, एक अकेला मुकेश अम्बानी साथ बार खरीच सकता है ऐसी कंपनीज को, अगर इस संसार में कोई भी प्राणी ये सूचता है कि इंडिया इस पूर फोर दूइंग बिजनस, तो भाई हम लोग वो लोग हैं, जो अम इठाईयों की बात तो मैंने की ही नहीं अभी तक, so इस बैंक में 90% पैसा इंडियन का है, उसके बाद भी वर्ल्ड की 7th largest economy है यार हम लोग, million नहीं, billion नहीं, trillion dollars का, तो सिर्फ gold हमारे देश के मंदिरों में पड़ा हुआ है, दुनिया की सबसे giant companies, Google, Microsoft, Amazon, Alibaba, इंडिया में monopoly करने के लिए लगी हुई है, पैसे invest करती जा रही है, दिमाग लगाए जा रही है, अगर इसके बात भी कोई गलती से ये सोच रहा है ना, कि India is not good for doing business, तो उसको बोलो कि मोकेश अंबानी से business की class लेकि आए, अर्स किया है कि हमारे पास, दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी ह सेना, हमारे देश को, हलके में गलती से भी मत लेना, दुनिया में third सबसे जादा billionaires, इंडिया के अंदर है, हमारा देश इतना अमीर है कि मोदे जी को demonetization implement करना पड़ गया, पता लगाने के लिए कि कौन-कौन वाकई में गरीब है, अपना देश गरीब नहीं है, कुछ लो स्मार्टफोन की market हमसे शुरू होती है, किसी भी एप को कभी भी गिरा सकते हैं और कभी भी उठा सकते हैं हम लोग, कुछ लोगों को पता नहीं है कि एक बार ऐसे ही, Royals Ross के एक salesman ने एक इंडियन की गरीब समझ के insult कर दी थी, और फिर उसी इंडियन ने 6 Royals Ross cars को खरीद के उसे कच्रा उठाने वाली गाड़ी बनाके उसे तब तक यूज किया, जब तक Royals Ross वालों ने उससे आके माफी नहीं मागी, इंडियन हाउस वाइफ के पास दुनिया का 11% सोना पड़ा हुआ है, जो USA, प्लस IMF, प्लस Switzerland, प्लस Germany के total revenue से भी जादा है, हम लोग दुनिया में पेट्रोल और डीजल के सबसे जाधा प्राइबगा ने प्राइज प्राइस यार उसके पड़ला ने कोई और इंडिया भी आज़ा है, असल इंडिया की साहर करवाते हैं सर, कि ला अज Sehrud. एक बार्दानमंती प्रादानमंती की खुड़ देती है We come from a nation where we allow a lady of Catholic origin to step aside for a Sikh to be sworn in as Prime Minister by a Muslim President to govern a nation of over 80% Hindu आपकी मात्रव भाष्षा अंग्रेजी पूरी दुनिया में सबसे ज़र हमारे ही तेश्म गसी जाती है और आप भाष्षा ये नहीं पता हुआ के अंग्रेजी के ज्याततर शब संस्कृत से लिए गये हैं Sanskrit karshat matra, Anglazim in matra, bratra बना brother, jiamati बनी geometry, or trikonmati बनी drenometry It may also interest you to know that many of the origins of your words come from Sanskrit For example, matra becomes mother, ratra becomes brother, jiamati becomes geometry Right It may not be, it may not be We reached the moon and back, but yet you people still feel that we have only reached this far as the Indian rope trip They're lecturing him, they're fucking owning that guy We have the third largest rule in the world of doctors, engineers, and scientists That's true We have the third largest rule in the world, and even then I fought my hands in humility before you Because we don't believe that we are above or beneath any individual I would say that's a clap all right Why? There's another rule here in our bus I'll send you to Manoj Kumar's Pura Bar Paschum DVD to you In the day Namaste That was awesome I was feeling proud even though I was living in India Right? Thank you We got that but yeah, I'm really proud of him This is definitely one that we have very enjoyed and I enjoyed it very throughout the years I mean it was a great scene and I definitely will should have it again Yes That was some Interesting Stuff right there That was a solid speech right there This is why you're supposed to be proud to be Indian I mean that guy was just a racist I mean there's a very powerful dialogue there Like the message is very strong and very clear that says We are indians, we also have our grades So we've done so many good stuff as well English guy looked horrible there, didn't he? But I think the Indian guy gave it back to him in the best way possible being quite humble and straightened him up. I thought that was really good. That was just so gratifying. Snapchat or other online platform sign up never possible without email. Email was also an Indian. The mind will be hard, the mind will be hard with it. How is the country in Bharat? Tell me, come on to the Havali. And also, I want to give this message that we have a good idea that no matter what we can do without knowing we should share or react not to us. For example, just like today I did, just like I heard that Snapchat of all this scene then I read that article and then Snapchat and CEO profile I checked and then after I put my views on it. And those who are wrong with Snapdeal Snapchat 1 star rating on App Store I would think that I would like to do it. That's my fault. I have no idea. I have no idea. I have no idea. We are great. Talent, brain, market, creativity, anything else. किसी कमी नहीं है यार बस गलती है कि हम खुद पर बिलीव नहीं करते हैं कि हम भी कुछ कर सकते हैं और बेकार के ट्रेंड को फॉलो करते रहते हैं बस कुछ लोग बस वेस्ट की चीजों को आँख बंद करके कॉपी पेस्ट कर रहे हैं यार एक बात बताओ जिस देश ने लगी है न आप लोग को कि हैर ऐसे कैसे कोई हमें गरीब बोल सकता है या फिर बैकवर्ड या कुछ भी बोल सकता है तो प्ले स्टोर पर जाके वन स्टार रेटिंग मत दो यार ऐसा कोई काम करो कि बजे बस अपने नाम का डंका मैनत करो इतनी कि सब की लगा दो लंका दिस